हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इसमें हम समझेंगे कक्षा आठ की worksheet no 10, जो कि 24 अगस्त 2021 की worksheet है और आज का विषय है Hindi. तो चलिए हम अपनी worksheet शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक वसंत से पाठ लाख की चूड़ियाँ, जिसके लेखक कामता नाथ जी हैं, का पांचवा भाग पढ़ेंगे। उम्मीद है आप कहानी को एक बार में अपनी पुस्तक से पूरा भी पढ़ चुके होंगे। अगर आप पहले पढ़ चुके हैं तो ये कहानी आपको समझने में काफ़ी ज़्यादा आसान लगेगी। देखिए, तो शुरू करते हैं हम आज का जो भाग है वहाँ से। हाँ, इधर आना नहीं हो सका काका, मैंने चारपाई पर बैठते हुए उत्तर दिया। कुछ देर फिर शांति रही। मैंने इधर उधर दृष्टि दौड़ाई, ना तो मुझे उसकी मचिया ही नज़र आई, ना ही भट्टी। आजकल काम नहीं करते काका, मैंने पूछा। नहीं लला, काम तो कई साल से बंद है। मेरी बनाई हुई चूड़ियाँ कोई पूछे तब तो। गांव में कांच का प्रचार हो गया है। वह कुछ देर चुप रहा, फिर बोला, मशीन युग है ना लल, यह लला, आजकल सब काम मशीन से होता है। खेत भी मशीन से जोते जाते हैं और फिर जो सुंदरता कांच की चूड़ियों में होती है, लाख में कहाँ संभव है। लेकिन कांच बड़ा खतरनाक होता है, बड़ी जल्दी टूट जाता है, मैंने कहा। नाजुक तो फिर होता ही है लला। कहते कहते उसे खांसी आ गई और वह देर तक खांसता रहा। मुझे लगा उसे दमा है। अवस्था के साथ साथ उसका शरीर ढल चुका था। उसके हाथों पर और माथे पर नसें उभर आई थीं। जाने कैसे उसने मेरी शंका भांप ली और बोला, दमा नहीं है मुझे, फसली खांसी है, यही महीने दो महीने से आ रही है, दस पंद्रह दिन में ठीक हो जाएगी। तो इस तरह से इन्होंने देखा कि जो लेखक है वो फिर से बदलू के घर आया था कई सालों बाद और उसने देखा कि अब की जो हालात हैं वो पहले के हालात से काफ़ी ज़्यादा बदल चुके हैं। क्योंकि पहले जब भी ये लेखक आता था तो बदलू लाख की चूड़ियाँ बनाता था, साथ ही साथ लाख की गोलियाँ बनाकर लेखक को दिया करता था। पर इस बार उसने देखा कि ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है और जब उसने पूछा कि आप काम नहीं कर रहे हैं तो बदलू ने ये भी बताया क्योंकि मशीन युग शुरू हो चुका है और जो चूड़ियाँ हैं अब कांच की चलने लग गई हैं, तो इस वजह से उसका काम कई साल पहले ही बंद हो चुका था। तो फिर ये देखते हुए लेखक ने कहा, पर कांच की चूड़ियाँ बहुत ज़्यादा खतरनाक होती हैं।
तो और ये उसके बाद ही जो बदलू है वो खांसने लग गया। तो ये देखते हुए लेखक को लगा कि शायद बदलू को दमा की बीमारी हो सकती है, अस्थमा की बीमारी हो सकती है, पर जब बदलू को लगा कि लेखक ऐसा ही कुछ सोच रहा है तो उसने सही सही बताया कि उसे दमा नहीं है, उसे ऐसी खांसी आ रही है जो फसल की वजह से होती है। क्योंकि जब जिस सीज़न में फसल को बहुत ज़्यादा कटाई और उसकी दवाएँ करते हैं तो उस वक्त फसल के छोटे छोटे टुकड़े हैं जो आसपास हवा में मिल जाते हैं और वो लोग जो अक्सर इनके आसपास काम करते हैं तो उनके शरीर में जाके खांसी का कारण बनती हैं ये सारी चीज़ें। तो बदलू ने यही सब चीज़ें लेखक को बताई और उसने ये भी कहा कि वो 10-15 दिन में ही ठीक हो जाएगा। मैं चुप रहा, मुझे लगा उसके अंदर कोई बहुत बड़ी व्यथा छिपी है। मैं देर तक सोचता रहा कि मशीन युग ने कितने हाथ काट दिए हैं। कुछ देर फिर शांति रही जो मुझे अच्छी नहीं लगी। तो लेखक को लगा कि जब से मशीन युग शुरू हुआ है तब से ना जाने कितने लोगों के हाथ काट दिए गए हैं। काट दिए गए हैं का मतलब है कि मशीन युग शुरू होने के साथ साथ वो लोग जो पहले अपने पारंपरिक काम किया करते थे, अब वो काम मशीनों के द्वारा क्योंकि होने लग गए हैं तो बहुत सारे लोगों ने अपनी नौकरी खो दी है, यानी जो काम था उनका वो उनसे छिन चुका है। आम की फसल अब कैसी है काका? कुछ देर पश्चात मैंने बात का विषय बदलते हुए पूछा। अच्छी है लला, बहुत अच्छी है, उसने लहक कर उत्तर दिया और अंदर अपनी बेटी को आवाज़ दी, अरे रज्जो, लला के लिए आम तो ले आ। फिर मेरी ओर मुखातिब होकर बोला, माफ़ करना लला, तुम्हें आम खिलाना भूल गया था। तो इस बात को बदलने के लिए लेखक ने पूछ ही लिया आखिर कि इस बार आम की फसल कैसी है। तो उसने बताया कि आम की फसल बहुत अच्छी है और उसने उस आम को खिलाने के लिए अपनी बेटी को आवाज़ लगाई और बोला कि आम को खिला देने के लिए, और साथ ही साथ उसने ये भी बोला कि वो उसे आम खिलाना भूल गया था। अब इसके बाद देखो जो नए शब्द यहाँ पे आए हैं हम वो समझेंगे। पहला है मचिया, जो हम पहले ही समझ चुके हैं कि ये छोटी खाट होती है। फिर दमा एक बीमारी होती है, अस्थमा। फिर है फसली खांसी, किसी विशिष्ट फसल या मौसम में होने वाली खांसी होती है। व्यथा यानी कि परेशानी, लहक कर मतलब खुश होकर, और मुखातिब का मतलब होता है किसी की ओर मुंह करके।
अब इसके बाद हमें कुछ प्रश्नों के उत्तर देने हैं। जैसे पहला प्रश्न है, देखो यहाँ पे लिखा है गद्यांश को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न, जब लेखक काफ़ी समय बाद बदलू के घर गया तो उसे क्या बदलाव नजर आया? तो उसने क्या देखा था कि अब बदलू अपना पुराना काम नहीं कर रहा था, यानी लाख की चूड़ियाँ बनाने का काम अब बंद हो चुका था। तो लेखक ने देखा, यहाँ पे हम लिखेंगे लेखक ने देखा कि बदलू अब लाख की चूड़ियाँ बनाने का काम नहीं करता है। ठीक है, तो लेखक ने ये देखा कि बदलू अब जैसे वो पहले लाख की चूड़ियाँ बनाता था उस तरीके से अब लाख की चूड़ियाँ बनाने का काम नहीं करता है। तो देखिए दूसरा प्रश्न है यहाँ पे कि गांव में बदलू का लाख की चूड़ियों का काम क्यों बंद हो गया था, गद्यांश पढ़कर अनुमान लगाइए। तो हमने जो ऊपर दिया गया गद्यांश है उसे पढ़ा है और उससे हमने ये समझा कि अब कांच की चूड़ियों का प्रचलन हो गया था और इसीलिए लाख की चूड़ियों का काम बदलू ने बंद कर दिया था। तो इसका उत्तर होगा क्योंकि अब कांच की चूड़ियों का प्रचलन हो चुका था। ठीक है, इसके बाद हम देखेंगे तीसरा प्रश्न है कि मशीनी युग से बदलू का क्या अभिप्राय। तो देखिए इस प्रश्न का उत्तर होगा कि मशीनी युग से अभिप्राय आधुनिक युग से है जिसमें पारंपरिक व्यवसाय नष्ट हो गए हैं तथा मशीनों का प्रचलन है। आधुनिक युग मतलब अभी का समय जब हम देख रहे हैं कि हमारे पुराने तौर तरीकों से जो व्यवसाय होता था, जो काम होता था, वो ख़त्म हो चुका है और हर किसी की जगह अब मशीनों ने ले ली है और इसी को बदलू ने कहा है मशीनी युग। ठीक है, अगला हम प्रश्न देखते हैं, चौथा प्रश्न कि लेखक के इस कथन का भाव लिखिए कि मशीनी युग ने कितने हाथ काट दिए हैं, इसका क्या अभिप्राय है। तो इस देखिए इस प्रश्न का उत्तर है कि कल कारखानों के प्रचलन से पारंपरिक व्यवसाय करने वाले व्यक्ति अब बेरोजगार हो गए हैं।
क्योंकि पहले क्या कर किया जाता था कि जो हमारी स्किल है वो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक ट्रांसफ़र की जाती थी, पर क्योंकि कल कारखानों का प्रचलन हो गया है और इस वजह से अब पढ़े लिखे लोगों को ही इन कारखानों में नौकरी मिलती है और वो लोग जो पढ़े हुए नहीं थे पर उनको स्किल अपने परिवार के द्वारा ही दी गई थी, वो पूरी तरह से अब बेरोज़गार हो चुके हैं। और अब सारा प्रोडक्शन जो पहले गांव एरिया में इन लोगों के द्वारा किया जाता था, अब वो सारा का सारा उत्पादन इन कल कारखानों में होने लग गया है। इसके बाद देखो आपको एक गतिविधि करनी है कि घर में बड़ों की सहायता से गांवों के उन कामों की सूची बनाइए जो मशीनी युग की वजह से या तो बंद हो गए हैं या काफ़ी कम हो गए हैं। तो आप ज़रूर अपने पेरेंट्स से बात की कीजिए और उन्हें पता होगा कि उनके समय में कौन-कौन सी चीज़ें थीं जो गांव में बनाई जाती थीं, पर अब वो पूरी तरीके से या तो बंद हो गई हैं या फिर बहुत ही कम मात्रा में बनाई जाती हैं। तो I hope ये worksheet आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। Thank you.